अगर आपका भी मन sev khamni खाने का करता है, लेकिन बनाना बहुत ही कठिन है, लंबा प्रोसेस है, बहुत समय लग जाता है, तो इसके लिए मेरे पास एक सोल्यूशन है। आप इस मेरी इंस्टेंट रेसिपी को फॉलो कर सकते हैं, जिससे आप बिल्कुल बाजार जैसी खिली खिली sev khamni घर पे बना सकते हैं, वो भी सिर्फ 20 से 25 मिनट में। इसके लिए हमें लेनी है सबसे पहले एक कप चना दाल। चना दाल को मैंने तीन से चार घंटे भिगोया है, अच्छे से धो लिया था दो तीन पानी में, फिर मैंने इसको तीन से चार घंटे भिगो दिया तो बहुत अच्छी तरह से फूल गई है दाल। अब हम इसको एक मिक्सर जार में डाल देंगे। तो पानी हमें अच्छी क्वांटिटी में डालना है ताकि दाल अच्छे से भीग जाए। तो इसको मैं एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर दूंगी और उसमें हम डालेंगे एक हरी मिर्च और कुछ अदरक के टुकड़े, और इनको हम एक अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो बहुत बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा हम दाल को रखेंगे। तो इस तरह का कोस्ट पेस्ट तैयार हो जाना चाहिए। और यहाँ मैंने एक नॉन स्टिक पैन लिया है ताकि हमारा बैटर इसमें चिपके ना, और उसमें मैंने डाल दिया है एक टीस्पून तेल। अच्छे से तेल को फैला लिया है पैन में और इस बैटर को मैंने इसमें ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इस बैटर को हमें पकाना है, तो उसके पहले हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, साथ में इसमें जाएगा आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच शक्कर हम इसमें डालेंगे क्योंकि इसमें थोड़ी मिठास होती है। और इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इस पैन को मैं गैस पे चढ़ा दूंगी। इसे हमें पकाना है, कंटिन्यूसली हमें इसे चलाते रहेंगे ताकि ये बैटर बिल्कुल चिपके ना, और धीरे धीरे आप देखेंगे इसका कलर चेंज होता जाएगा, ये बैटर पकता जाएगा। तो बहुत अच्छी तरह से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अब इस पैन को हम गैस पे चढ़ा देंगे। पहले मैं फ्लेम रखूँगी मीडियम और फिर हम कम आंच करके और ढक्कन लगा के इसको पकाएंगे और लगातार इसको चलाते रहेंगे ताकि बिल्कुल भी चिपके ना। ये बीच बीच में चिपकेगा लेकिन उसको हमें हटा देना है और उसको मिक्स करते जाना है। अगर बहुत ज़्यादा चिपकता है तो आप थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं, छींटे लगा के पानी के इसको लगातार चलाते रहें, मिक्स करते रहें और इसको ढक्कन लगा के 10 मिनट के लिए हम पकाएंगे धीमी आंच पे। 10 मिनट के बाद ये इस तरह का टेक्सचर इसका हो जाएगा, एकदम खिला खिला दाना इसका तैयार हो जाएगा। इसको फिर से हम चम्मच से इस तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर इसमें थोड़े दाने हैं तो हम उनको तोड़ देंगे। तो एकदम खिली खिली sev khamni हमारी तैयार हो जाएगी। वैसे इसका ट्रेडिशनल मेथड है कि पहले खमन को बनाया जाता है और फिर इसको बारीक क्रश किया जाता है और फिर उसको तड़का लगाया जाता है, लेकिन उस लंबे प्रोसेस को ना फॉलो करके हम इस तरह से इंस्टेंट sev khamni बना के तैयार कर सकते हैं। अब इसमें लगाएंगे तड़का, जिसमें एक टेबलस्पून तेल लिया है और उसमें डाला है मैंने राई के दाने, कुछ कड़ी पत्ते, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसमें डालेंगे चीनी। तो शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना मीठा पसंद करते हैं वैसे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको मैं पाँच मिनट के लिए बॉईल करूँगी और इस तैयार तड़के को हम इसमें डाल देंगे अंदर।
और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। गर्मा गर्म sev khamni तैयार की है तो ये पानी सारा एब्जॉर्ब कर लेगी और एकदम खिली खिली sev khamni बन के तैयार होगी। थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे चटपटा स्वाद कराने के लिए। और ऊपर से मैं डाल रही हूँ इसमें हरा धनिया। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और हमारी sev khamni तैयार हो गई है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया कलर है, बहुत बढ़िया टेक्सचर है, स्वाद भी बहुत ही बेहतरीन है। और इसको सर्व किया जाता है बारीक वाली सेव के साथ। तो आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए बहुत ही बढ़िया इसका टेक्सचर है, एकदम खिला खिला दाना इस sev khamni का बन के तैयार हुआ है। और इसके ऊपर हम डालेंगे सेव। नॉर्मली इसको ऊपर से सेव डाला जाता है और ऊपर से अनार के दाने डालेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नारियल कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद है तो। और तली हुई हरी मिर्च भी आप इसके ऊपर डाल सकते हैं। तो हमारी पंद्रह से बीस मिनट हमें लगे हैं sev khamni को तैयार करने के लिए। तो आप दाल को पहले से भिगो के रख सकते हैं, काम और भी आसान हो जाएगा। फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और रेसिपी को शेयर करिएगा। तो मिलती रहूँगी इस तरह से नई नई रेसिपीज़ के साथ जो आपके काम को बहुत ही आसान करेंगी और बहुत ही बेहतरीन रेसिपी तैयार होगी।